ओम शांति, आपको स्वागत है आपके तीन सौ इक्यावनवें दिन के ईश्वरी वरदान में और आपका ये YouTube channel seek the soul the truth lies within में। आज परमपिता परमात्मा हमारे इस वरदान में हमें क्या सिखाते हैं, ब्रह्मा बाबा जैसे बनने के लिए क्या कहते हैं, देखें इसको जरा विस्तार में। वरदान का शीर्षक है, ब्रह्मा बाप के संस्कारों को स्वयं में धारण करने वाले। ब्रह्मा मतलब आदम या एडम के संस्कार कैसे होंगे, उनके संस्कार कैसी, उनकी उनकी आदतें कैसे होंगे, उनके कैरेक्टर्स, उनकी वृत्ति कैसी होगी, उनकी सोच कैसी होगी, उनकी भावनाएँ कैसी होंगी सारे विश्व के लिए। ये तो आप जानते होंगे, बिल्कुल परमात्मा के समान सबके लिए, क्योंकि वो great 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 grandfather हैं सारी विश्व के, सारे मनुष्य आत्माओं के, तो उनकी वृत्ति सबके प्रति शुभ भावना, शुभकामना की। और अगर हम उनके बच्चे कहलाते हैं तो हमारी भी वैसी ही वृत्ति होनी चाहिए। तो उनके ब्रह्मा बाप के संस्कारों को स्वयं में धारण करने वाले स्व परिवर्तक सो विश्व परिवर्तक भव। विस्तार में चलते हैं। बाबा कहते हैं, जैसे ब्रह्मा बाप ने जो अपने संस्कार बनाए वे सभी बच्चों को अंत समय में याद दिलाए। जब उन्होंने शरीर छोड़ा, संपूर्णता को पाया, तो उन्होंने शरीर छोड़ते समय तीन चीजें बातें हमें बताई थी कि इनको प्रैक्टिस करते ना तभी तुम शरीर स्व इच्छा से छोड़ करके परम धाम पहुंच पाओगे, पवित्र बन करके। सारी दुनिया ये समझती कि जो भी मृत्यु को या जिसकी भी मृत्यु हो रही है या जो भी देहांत हो रहा है किसी का भी, वो सीधा कहाँ जा रहा है, परमात्मा के पास में जा रहा है। परमात्मा कहते हैं कि कोई भी आत्मा जिसके अंदर अपवित्रता है, मतलब कि सोच में काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार है, वो आत्मा कभी मेरे पास वापस आ नहीं सकती जब तक मैं आकर के नीचे उसे रास्ता ना बताऊं। तो परमात्मा कहते हैं, क्या याद दिलाया उन्होंने? उन्होंने याद दिलाया निराकारी। अपने आप को क्या समझना है? अपने आप को आत्मा समझ करके, निराकारी समझ करके सोचना, बोलना, करना। निर्विकारी मतलब कि पांचों विकार और उसके छोटे छोटे जो बच्चे हैं जो निकल आते हैं उनको भी त्यागना। और निरअहंकारी, तो निरंकारी मतलब कि किसी भी प्रकार का अहंकार ना हो, ज्ञान का भी अहंकार ना हो। तो परमात्मा कहते हैं तो यह ब्रह्मा बाप के संस्कार ही ब्राह्मणों के संस्कार नेचुरल हों। ब्राह्मण देखा जाए तो हर आत्मा जो ब्रह्मा को अपना पिता मानती है, ब्रह्मा को पहचानती हैं और ब्रह्म ज्ञान जिनके पास में, वो हो गए ब्रह्मा कुमार और कुमारी। तो एडम का बच्चा और एडम की बच्ची, देखा जाए तो सारी दुनिया है, लेकिन भूल चुके हैं ब्रह्मा कौन है, कब आए थे, क्या किया था उन्होंने और उनके पास में ज्ञान कौन सा था। तो परमात्मा कहते हैं संस्कार नेचुरल हों, सदा इन्हीं श्रेष्ठ संस्कारों को सामने रखो। सारे दिन में हर कर्म के समय चेक करो कि तीनों ही संस्कार इमर्ज रूप में हैं। कौन कौन से? निराकारी। मैं अगर निराकारी आत्मा हो तो तेरे मेरे में नहीं आने वाले हैं।
ना ही किसी धर्म की लड़ाई झगड़े में, ना ही हम किसी प्रकार की उलझनों में फंसेंगे। निर्विकारी हैं तो विकार नहीं होंगे तो मन शांत होगा, शीतल होगा। और निरंकारी हैं तो हर कार्य नम्रता से हो पाएगा। तो ये संस्कार पूरे दिन में हर कार्य में हो, बोल में, सोच में, कर्म में हो। इन्हीं संस्कारों को धारण करने से स्व परिवर्तक सो विश्व परिवर्तक बन जाएँगे। ये तीन चीजों के ऊपर फोकस करने के लिए कहा है परमात्मा ने। निराकारी मतलब कि मैं आत्मा जब इस धरती पर उतरी थी या उतरा था, उसका कोई लिंग नहीं होता, तो मैं एक बिंदु प्रकाश, मैंने शरीर धारण किया, शरीर मेरा नहीं है, ये लोन पे लिया है मैंने इस धरती से, इसको यहीं छोड़ के जाना है, तो मैं निराकारी हूँ। तो फिर मेरा क्या, जिसको हम मेरा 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 करते रहते हैं, वो सब कुछ तेरा तेरा तेरा। तो परमात्मा कहते हैं एक वो सोचो, फिर निर्विकारी बनो। जब आत्मा समझोगे तो अहंकार नहीं आएगा, ईर्ष्या नहीं आएगी, घृणा नहीं आएगी, लोभ नहीं होगा, मोह नहीं होगा, अहंकार, ये सारी चीज़ें जब हटती जाएंगी तो आत्मा हल्की होती जाएगी और शरीर की इच्छाओं से मुक्त, तो स्व इच्छा से शरीर छोड़ने में युक्ति युक्त होती जाएगी। और निरंकारी, किसी प्रकार का अहंकार ना हो, शरीर का भी अहंकार ना हो, शरीर की प्राप्तियों का अहंकार ना हो, ज्ञान का अहंकार ना हो, किसी चीज़ का अहंकार ना हो, तो आत्मा हल्की होकर के बिल्कुल आत्मा शरीर से निकल पाएगी आराम से। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम ये तीन चीज़ों का प्रैक्टिस करें जो कि हमें ब्रह्मा बाप या एडम के जैसा बनाएंगी। आज का ये ईश्वरीय वरदान, और इसके बारे में और गहन अध्ययन करने के लिए आप ब्रह्मा बाप कौन है, एडम कौन थे, उनका ज्ञान लेने के लिए ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में जाकर के सीख सकते हैं इसके बारे में। ओम शांति।